हेलो दोस्तों गर्भावस्था के दौरान गर्भवती महला को क्या खाना चाहिए जिससे उनके गर्भ में पल रहा सिसु स्वस्थ पैदा हो और गोरा हो सुन्दद हो आज मैं इस वीडियो के मादेम से पूरी जानकारी आपको देने जा रही हूँ सबसे पहले मैं आपसे आगरह करती हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अच्छी जानकारी आपको पूरी गर्भावस्था के दौरान मिलती रहे। आपको कुछ बातों का अपने खान पान का ध्यान रखना होगा इस वीडियो के मादेम से पूरी जानकारी आपको दोंगी क्या खाना है आज मैं चार चीजें आपको बताने वाली हूँ अगर आप इन चारों चीजों को खाती है पीती है तो आपका बच्चा गोरा पैदा ह सबसे पहला है संत्रा आगर आप प्रिगनेंट हैं और गर्वनेपन आपको रोजाना दो संत्रा जरूर खाना चाहिए क्योंकि इसमें vitamin C होता है जो बच्चे की skin के लिए काफी फैदαιमत होता है तो संतरा गरभवत्य महला को जरूर खाना चाहए इसके बार नार्यल पानी, गरभवत्य महला को रो जाना 1-2 नार्यल पानी जरूर पेने चाहए ताकि होने बच्चे की skin अच्छा हो इसमें पाए जाने वाले ओमेगा 3 फैटिसीड सिसू के स्वस्त के लिए तुचा के लिए बेहतर विकास के लिए बहुँ जरूरी होता है दो रोजाना नाजियल पानी जरूर पिना चाहेंगे उसके बाद कच्चा नार्यल, गर्भवत्य महला को कच्चा नार्यल के साथ साथ मिस्री मिला कर खाना चाहेगी, इससे ना सिर्फ होने वाले बच्चे की स्कीन अच्छी होती है, बलकि सरीर में कमजोरी जैसी पदिसानी अगर है, तो वो भी दूर हो जाएगी, रोजाना आप कच्चा नार्यल और मिस्री दोनों साथ खाएं, या दास्त भी बढ़ेगा, साथ ही साथ आपकी स्कीन भी सही रहेगी, और सिसू भी आपका गोरा पैदा होगा, एक जो सबसी जरूरी बात है, वो आपने कई बार सुना होगा, केसर और दूर का सेबन, गर्भवत्य महला को केसर और दूर का सेबन जरूर करना चाहिए, ये बड़े बुजुर्ग भी कहां करते थे, कि प्रेग्नेंट महला को केसर दूर जरूर करना चाहिए, अगर आप गर्भवत्य हैं, तो पांचबे महिने से लेकर केसर का दूर पिना सुरू करते हैं, इससे ना सिर्फ होने वा संतरा, नार्यल पानी, कच्छा नार्यल और केसर दूध बहुत जरूरी होता है किसी भी प्रेगनेंट महला के लिए जो चाहती है उनका सिसु गोरा फैता हो ये वीडियो कैसा लगा प्लीज बताएं इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू भैरे मच